So guys, हमें क्या करना है, हमें लेना है एलोवेरा लीफ। इस तरह की दो से तीन एलोवेरा लीफ ले लीजिए और इसका क्या करना है, हमें इसका पल्प एक्सट्रैक्ट करना है, इसका पल्प निकालना है। पहले तो इसे वॉश करके पाँच दस मिनट के लिए रख दीजिए और अच्छे से दोबारा से वॉश कर लीजिए, ठीक है। अब लीजिए एक ग्लास कंटेनर, प्रेफरेबली ग्लास में हम रेमेडीज़ बनाते हैं तो अच्छा रहता है स्टोर करने के लिए भी। इस तरह से साइड के इसके जो कांटे हैं ना वो निकाल लीजिए और स्लिट करके इस तरह से इसका जेल एक्सट्रैक्ट कर लीजिए। अब इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, किसी भी तरह से आप जेल निकाल सकते हैं, जैसा भी आपको फिजिबल लगे। आप मार्केट वाला Aloevera gel भी ले सकते हैं गाइस, बट मैं आज शेयर करने वाली हूँ प्योर होम रेमेडी, जिसमें मैं कोई ऐसी चीज़ नहीं यूज़ करूँ करना चाहती हूँ, तो इसीलिए मैंने अपने गार्डन से एलोवेरा लीफ निकाल लिया है और इसका जेल निकाल लिया है, ठीक है। अब चाहें तो इसे आप मिक्सी में ब्लेंड कर सकते हैं, मिक्सर ग्राइंडर में, और चाहें तो इस तरह से फोर्क की हेल्प से अच्छे से मैश कर सकते हैं, जैसा भी आपको सही लगे। मिक्सर से चलाएंगे ना तो लगाने में थोड़ा ईजी हो जाता है। मैंने बस फोर्क से ही किया है और ये हमारा जेल बन के तैयार है। अब यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा जेल मैंने ले लिया है तो उसको रख दूँगी अपने, अ, ग्रे हेयर वीडियो के लिए, और इससे हम बनाएंगे अपनी लॉन्ग हेयर वीडियो, ठीक है। ग्रे हेयर में भी हम Aloevera gel use करें। अभी आज बनाने वाले हैं hair growth के लिए, तो इसमें हम डालेंगे मेथी दाना यानी कि फेनुग्रीक सीड्स, ठीक है, एक चम्मच डाल दिया है, और एक बड़ा चम्मच डाल दिया है अलसी के बीज यानी कि फ्लैक्स सीड। फ्लैक्स सीड आपके घर में होगा ही, दोनों ही चीज़ें डाल दीजिएगा। आप चाहें तो इसमें कलौंजी भी डाल सकते हैं, मैं स्किप कर रही हूँ क्योंकि ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको अपने बालों में ब्लैकनेस प्रमोट करनी है ना तो इसमें कलौंजी भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक विटामिन ई ऑयल भी डाल दीजिएगा इसमें, ठीक है, तो और भी ज़्यादा पोटेंट और भी ज़्यादा अच्छा ये रेमेडी बनके तैयार हो जाएगा। इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, अच्छे से मैं फेंट रही हूँ ताकि ना सब चीज़ आपस में मिल जाए। और थोड़ा सा इसमें आप जिंजर जूस डाल सकते हैं, अदरक का रस। यहाँ पे मैं क्या करूँगी, अदरक को ग्रेट करके डाल दूँगी क्योंकि फाइनली मुझे ब्लेंड करना है इन सारी चीज़ों को, तो मैंने अदरक को ग्रेट करके डाल दिया है। आप चाहें तो इसका जूस भी निकाल कर डाल सकते हैं, ठीक है। प्याज का रस भी आप इसमें डाल सकते हैं, और भी चीज़ें मैं बता सकती हूँ, बट मैं रेमेडी को सिंपल रखना चाहती हूँ इसलिए नहीं डाल रही हूँ। विटामिन ई का ऑयल डाल लीजिए, विटामिन ई का कैप्सूल डाल सकते हैं, ठीक है। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करके हम रखने वाले हैं ओवरनाइट। इसे हम कम से कम सात से आठ घंटे के लिए ना ऐसे ही भीगे रहने देंगे और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में या फिर सात से आठ घंटों बाद इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे मिक्सर ग्राइंडर में। और मिक्सर ग्राइंडर में ब्लेंड करने के बाद आप इसे छान कर भी रख सकते हैं। देखिए मेरे मिक्सर ग्राइंडर में इतना अच्छे से ब्लेंड नहीं होता है तो मुझे लगाने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी। आप अच्छे से अगर फाइन आपका प्यूरी बन जाए ना, बिल्कुल पेस्ट, तो वैसे बना लीजिए और नहीं तो ऐसे बना लीजिए। मैं छान नहीं रही हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहती इसकी कोई भी प्रॉपर्टीज़, कोई भी एक्सट्रैक्ट्स, अ, कम हो जाएं, इसलिए मैंने छाना नहीं है। आप छान कर भी एक फ़ाइन सा पेस्ट, अ, निकाल कर और वैसे भी लगा सकते हैं, ठीक है। अब मेरी आप पुरानी वीडियोस देखिए गाइस, यानी कि मेरी डिलीवरी के आसपास की वीडियोस देखेंगे तो आप देखेंगे कितना ज़्यादा मुझे हेयर फॉल हो गया था, आगे से बाल बिल्कुल गायब हो गए थे और बालों में जो वॉल्यूम आया है ना वो फ्लैक्सीड Aloevera gel से ही आया है। कल के लाइव सेशन में मैंने आपके साथ शेयर भी किया था। यहाँ मैं इसकी कंसिस्टेंसी दिखा रही हूँ इस पैक की।
इसको थोड़ा सा लगाने में दिक्कत होता है क्योंकि मैंने ये छाना नहीं है और मैंने बहुत अच्छे से ब्लेंड भी नहीं हुआ है मेरे ग्राइंडर में। अच्छे से इसे ब्लेंड कर लीजिएगा ना तो डीपली आपके स्कैल्प में ये आराम से सेट हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपके मिक्सर ग्राइंडर में भी अच्छे से ब्लेंड नहीं होता है तो इसको आप छान कर इसका पानी या फिर इसका पेस्ट जो है, थिक वाला पेस्ट, वो निकाल लीजिएगा, वो लगा लीजिएगा। अब मैं नहीं चाहती थी कि कोई भी इसका प्रॉपर्टीज़ मिस हो जाए, इसलिए मैंने ना छाना नहीं है, इस तरह से लगा लिया है। और कोशिश करिए वॉशरूम में लगाइए तो जो भी नीचे गिरेगा वो वॉश ऑफ हो जाएगा। लगाने के लिए बाद एक घंटा छोड़ देना है, नॉर्मल पानी से वॉश करना है, चाहे तो आप शैम्पू भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे शैम्पू कर चुकी हूँ। ये रेमेडी को आपको फॉलो करना है जब भी आप अपने बालों को वॉश करते हैं, उससे एक घंटा पहले लगा लीजिए and you are good to go. Regular use से आप देखेंगे आपके बाल मैजिकल तरीके से ग्रो होने वाले हैं, बहुत ही बढ़िया वॉल्यूम आने, अच्छा खासा वॉल्यूम आने वाला है, शाइन आने वाला है। रेगुलर यूज़ करेंगे तो आपको बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, इंस्टाग्राम हैंडल में अपनी पिक्चर्स मेरे साथ शेयर करिएगा। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye. And हाँ, अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा।